Adabi Cocktail, Adabi Cocktail.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल गंगवार और आपके लिए लेकर आया हूं adabi cocktail की एक और कड़ी। adabi cocktail जिसमें मैं आपकी मुलाकात कराता हूं देश के कुछ चुनिंदा नामी गिरामी लोगों से, जिनका इंटरव्यू हमने आज से लगभग 18-19 साल पहले रिकॉर्ड किया था, सन 2001 में किया था। हमारी आज की इस कड़ी में मैं आपके लिए लेकर आया हूं प्रसिद्ध संगीतकार स्वर्गीय naushad Saheb. Naushad Saheb जिन्हें उन्नीस सौ चौवन में पहला फिल्मफेयर पुरस्कार मिला था फिल्म बैजू बावरा के लिए। आपको दादा साहब फाल्के पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है और आप इतने प्रसिद्ध थे अपने ज़माने में कि आपकी एक फिल्म के पोस्टर पर लिखा गया था तीस करोड़ में एक naushad. तो naushad Saheb के साथ tom alter साहब की एक दिलचस्प बातचीत जो कि पहली बार पूरी आपके लिए लेकर आए हैं हम अपने इस खास पेशकश adabi cocktail में।
Adabi Cocktail, Adabi Cocktail.
दोस्तों, नाजरीन, फन एक ऊपर वाले की तरफ से, कुदरत की तरफ से अनमोल तोहफा है जो किसी किसी को नसीब होता है। आज के हमारे मेहमान खास इस बात का जिंदा सबूत है। तो आइए मिलते हैं naushad Saheb से। हुजूर आदाब, आदाब, खुश आमदीद। यहाँ आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
मैं भी शुक्रगुजार हूँ आपका।
जी आइए तशरीफ रखिए। ये तख्ता ताबूस आपके लिए और ये मेरे लिए। Naushad Saheb, मोहब्बत, मोहब्बत जो खेल है, मोहब्बत जो लफ्ज है, ये कहाँ तक जरूरी है मौसीकी में, शायरी में, जिंदगी में?
देखिए, यकीनन मोहब्बत एक अहम चीज़ है और मैंने मौसीकी से मोहब्बत की।
जी, और मौसीकी ने आपसे भी मोहब्बत की।
कहूँ क्या मोहब्बत में क्या मैंने पाया, उम्मीदों से भी कुछ सिवा मैंने पाया, खुदी की हदें मिल गई बेखुदी से, तेरी आरज़ू में खुदा मैंने पाया।
वाह वाह, वाह
तो मेरा ये यानी मौसीकी की तरफ जो इश्क है, जो मोहब्बत है, और साथ साथ अपनी मादरी ज़बान जिसको उर्दू कहते हैं, गज़ल से मुझे बड़ा लगाव है। गज़ल को हुस्न मोहब्बत की जान कहते हैं, बदल बदल के मेरी दास्तान कहते हैं।
वाह वाह वाह
अदब ने गोद में जिसकी पनाह पाई है, सब अहले फन उसे उर्दू ज़बान कहते हैं।
वाह हुजूर, बहुत खूब, बहुत खूब।
तो मैं इस मोहब्बत के नाते आपसे ये अर्ज़ करूँगा कि मोहब्बत एक बड़ी पाकीज़ा चीज़ है।
माँ से भी मोहब्बत होती है, इस धरती से मोहब्बत होती है, खुदा से मोहब्बत होती है। मोहब्बत को आजकल कुछ जिस्मानी मोहब्बत लोग, लोगों ने बना दिया है। मैं, मेरे ख्याल से
वो तो एक पहलू है मोहब्बत का, लेकिन वो भी बहुत ज़रूरी है सर।
और नहीं, लेकिन फिर उसका कुछ नाम और होना चाहिए।
जी जी जी
मोहब्बत जो है ये बड़ी पाकीज़ा चीज़ है। बहरकैफ मोहब्बत के बारे में मेरा जो अर्ज़ करना है वो शायद आपको जवाब दे सका मैं या नहीं दे सका पूरी तौर से।
बखूबी दिया आपने।
और इस सिलसिले में अगर कुछ और आप दरियाफ्त करना चाहें।
जी। ये जो आपका रिश्ता है मोहब्बत से, मौसीकी से, कला से, ये बचपन से है कि?
जी, अज़ल से हुस्न परस्ती लिखी थी किस्मत में, मेरा मिजाज लड़कपन से आशिकाना था।
आए हाय।
तो जब मैं दस बरस का था हुजूर, मुझे नहीं मालूम कि क्यों और कैसे मुझको ये शौक़ पैदा हुआ। मेरे घर में कोई मौसीकी जानता नहीं।
अच्छा अच्छा। उस वक्त आप कहाँ मतलब मुंबई में, लखनऊ में थे आप?
मैं लखनऊ में था, मैं वहीं पैदा हुआ, लखनऊ का रहने वाला हूँ।
जी।
वहीं मेरे बुज़ुर्गों की हड्डियाँ दफन हैं। अभी दो हफ्ता पहले मैं लखनऊ गया भी था। मेरे नाम से वहाँ एक नौशाद संगीत केंद्र के नाम से एक इंस्टीट्यूशन बना है music का, उस सिलसिले में मुझे बुलाया गया था।
जी।
तो लखनऊ से मेरा ताल्लुक़ है। तो दस बरस की उम्र से मैं क्यों, मुझे खुद समझ में नहीं आता था, मैं उस तरफ खिंचता था। और इसके पीछे बड़ी दास्तान है, वो अगर बयान करना शुरू करूँगा मैं तो <laughs> काफ़ी काफ़ी वक्त लग जाएगा।
जी।
बहरहाल ये बचपन से मुझे शौक़ था और मेरे वालिदैन इसके ख़िलाफ़ थे कि अच्छे घरों में संगीत और मौसीकी नहीं होती है। और यहाँ तक कि एक मौका ऐसा आया कि इस मोहब्बत के नाते, मौसीकी से जो मोहब्बत थी, तो मेरे वालिद ने कहा कि आज फ़ैसला करो, घर चाहिए या मौसीकी चाहिए।
हम्म। तो आपने फैसला किया भी।
तो मैंने घर छोड़ दिया था और मैं उसके बाद फिर मारा मारा फिरा, बम्बई आया 1937 37 में आया।
वाह। यहाँ क्या थर्टी सेवन में? जी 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 जी।
इस इस बम्बई को बनते बिगड़ते संवरते मैंने देखा, दादर पर खुदादास सर्कल पर आज भी वो फुटपाथ है, वहाँ सोया भी मैं।
जी जी। क्या बात
और उसके सामने एक ब्रॉडवे थिएटर था जो आज नहीं रहा। उसकी रोशनी अंधेरे में मुझ पर पड़ती थी और मैं दुआ करता था कि ये रोशनी मेरी किस्मत का हिस्सा कब बनेगी।
क्या बात है, क्या बात
और एक मौका ऐसा आया कि उसी थिएटर में हमारी फिल्म बैजू बावरा ने जुबली की और हमको बालकनी पर खड़ा करके जर्नलिस्ट फोटोग्राफर फ़ोटो ले रहे हैं, हार फूल पहना रहे हैं।
वाह।
मैंने सामने के फुटपाथ देख के रोना शुरू किया। तो विजय भट्ट साहब जो डायरेक्टर थे कह रहे यार naushad Saheb आज खुशी का दिन है, ये क्या?
ओ हो हो हो।
तो मैंने कहा वो सामने के फुटपाथ पर नज़र, नज़र पड़ गई थी, क्या था वहाँ? तो मैंने कहा हुजूर सोलह साल लगे मुझे इस सड़क को क्रॉस करने में, पहले वहाँ सोता था मैं
वाह वाह वाह। लेकिन वो जो क्या बात है, और सोते सोते वो जो आप ख्वाब दिखते थे।
जी। तो जिस रात के ख्वाब आए वो ख्वाबों की रात आई।
ओ हो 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 हो।
तो हुजूर वो ख्वाब अल्लाह ने उसकी तामीर की। और यह है कि देखिए मैंने कभी भी यानी संगीत से जो मोहब्बत थी, जो रिश्ता था, उसको कभी छोड़ा नहीं।
जी जी।
और कहाँ तक उसमें मैं कामयाब हुआ, मैंने भारतीय संगीत जिसे कहते हैं, क्लासिकल संगीत कहते हैं, या हिंदुस्तान का फोक, मैंने फिल्म मीडिया से वो लाने की कोशिश की।
जी।
और वो कहाँ तक कामयाब है या नाकाम है, इसका फ़ैसला अवाम जनता करती है और करेगी। लेकिन मैंने वो मोहब्बत का रिश्ता जो था मौसीकी से, वो मैंने कभी छोड़ा नहीं और आज भी उसको मैंने उस रिश्ते को मजबूती से पकड़ा हुआ है।
क्या बात है, बहुत खूब।
अब आगे अल्लाह जाने।
जी। तो शाह साहब, मैं ये पूछना चाहूँगा कि इस मोहब्बत की वजह से जो आपने वालिदैन के साथ एक रिश्ता तोड़ा तो नहीं लेकिन छोड़ा, बाद में वो रिश्ता फिर बना?
जी जी। फिर हुआ क्या कि नाइनटीन मैंने कहा था कि मैं उस वक्त तक आप लोगों से कोई ख़त व किताबत नहीं करूँगा जब तक कि मैं कुछ बन ना जाऊँ। तो 1944 में मेरी फिल्म रिलीज़ हुई थी एक रतन। रतन नहीं, ये मेरी कोई आठवीं थी, उससे पहले बहुत सी फिल्में आई।
ये आपकी पहली फिल्म थी? जी जी जी
तो ये इसलिए रतन का जिक्र कर रहा हूँ कि उसमें सारे फोक मैंने दिए थे उत्तर प्रदेश के, अखियाँ मिलाए के जिया भरमाए के चले नहीं जाना, या वो ओ जाने वाले बालम हुआ लौट के आ, ये सब गाने फोक पर आधारित थे।
जी जी।
और वहीं से ये ढोलक और मटके का रिदम और फ्लूट और सितार ये शुरू हुआ, उससे पहले ये इस्तेमाल नहीं होता था। बहरहाल तो मेरी माँ का उस वक्त ख़त आया कि तुम्हारी शादी ठहराई है, तुम आ जाओ।
अच्छा,
तो
ये मोहब्बत का और एक रंग सर।
तो मैं गया साहब, लखनऊ पहुंचा तो मेरी वालदा ने कहा तुम्हारी शादी यहाँ ठहराई है, कभी मत कहना कि तुम मौसीकी का या संगीत का कुछ काम करते हो वरना शादी नहीं होगी। तो हमने कहा कि आपने फिर क्या कहे कि मेरी शादी तय की है?
जी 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 जी।
कहने हमने कहा कि तुम दर्जी का काम करते हो।
तो मैंने कहा कि बेहतर है। तो बहरहाल मैं दर्जी बनकर गया शादी में, और जो बैंड बाजे वाले आ रहे थे वो मेरे ही गाने बजा रहे थे।
क्या बात है सर।
<laughs> तो और हमारे फादर इन लॉ खुसर साहब वो कह रहे थे कौन कमबख्त इस किस्म के गाने बना रहा है, सबको बर्बाद कर रहा है, और मैं गर्दन झुकाए बैठा हुआ था, समझा। तो ये दिलचस्प वाक़या था।
बहुत खूब, बहुत खूब सर।
वो यहीं से फिर वालिदैन से फिर दर्जी उसके बाद जब शादी के बाद जब हम मुंबई वापस आए और अपनी शरीक हयात को लाए, हमारी वालदा भी आई साथ में, उस वक्त ये पर्दा हट गया और हकीकत सामने आई।
तो दर्जी कब तक बने, बने रहना पड़ा आपको? जी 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 जी।
तो बहरहाल हमको माफ़ कर दिया था उन लोगों ने और दर्जी की दुकान बंद कर दी।
तो दर्जी की दुकान आपने बंद कर दी फिर?
और बहरहाल मैंने उस वक्त ये ज़रूर महसूस किया था कि 1944 तक में लखनऊ में ख़ास तौर से कि एक मौसीकार से एक दर्जी की इज़्ज़त समाज में ज़्यादा थी।
क्या बात है। और आज की तारीख में?
अब आज की तारीख़ के बारे में तो आवाम जानते होंगे, <laughs> मैं क्या अर्ज़ करूं। तो बाहर, बाहर का मुझे अल्लाह के फजल से, आप लोगों की दुआ से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उस दर्जी को एक मौसीकार के हैसियत से मौसीकार मुझे महाराष्ट्र ने बनाया।
जी जी
मैं महाराष्ट्र का ममनून एहसान हूँ। यहाँ आकर मैं naushad बना, वरना मैं कुछ नहीं था। तो महाराष्ट्र का मैं ममनून एहसान हूँ और हुकूमत हिंद ने मुझे पद्मा भूषण का खिताब दिया, दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया, संगीत एकेडमी का अवार्ड दिया प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने।
जी
लंदन से, अमेरिका से, हर जगह से ये मुझको अवार्ड दिए गए। तो ये मैं समझता हूँ कि उससे सबसे बड़ा जो अवार्ड मेरे पास है वो आवाम की, जनता की जो मोहब्बत है मौसीकी के नाते में मुझसे, वो मैं समझता हूँ सबसे बड़ी चीज़ है मेरे लिए, वो ज़िंदगी का सरमाया है।
जी,
तो बहरहाल वो मोहब्बत का सिलसिला अब तक जारी है। और आगे कुछ फरमाइए।
और वो ख्वाबों का सिलसिला जो दादर की फुटपाथ से शुरू हुआ वो भी आज तक जारी है?
देखिए, वो ख्वाब की ताबीर तो सामने आई, जो ख्वाब मैं देखता था कि मैं ये करूँगा, मैं ये करूँगा, वो, वो जब आँख खुली, उस ख्वाब से जब मैं बेदार हुआ तो मैं naushad बन चुका था।
क्या बात।
तो वो ख्वाब मैंने अर्ज़ किया था ना, जिस रात के ख्वाब आए वो ख्वाबों की रात आई। तो बहरहाल
लेकिन मेरे ख्याल से ख्वाब अपने अंदर जिंदा रखना बहुत बहुत जरूरी है।
हाँ, यकीनन इसमें कोई शक नहीं, लेकिन ख्वाब ज़िंदा रखना ही काफ़ी नहीं है, बल्कि उन ख्वाबों की ताबीर भी तलाश करना चाहिए।
जी। जी बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो मैं सबसे ये कहता हूँ कि आप जो कुछ सोच रहे हैं इसको अमली जामा भी पहनाइए।
बिल्कुल बिल्कुल।
उसके लिए यकीनन किसी गुरु से, किसी उस्ताद से तालीम भी लीजिए। और आज जो है, जो भी आ रहा है इसमें, वो साहब वो किसी गुरु से सीख के नहीं आ रहा है, सुन के आ रहा है।
जी जी जी।
जितने गुलकार भी आ रहे हैं सुन के आ रहे हैं कि मैं रफ़ी जैसा गाता हूँ, मैं लता जैसा गाती हूँ।
हम्म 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 हम्म।
हम कहते हैं आप अपना सुनाइए, आप अपना उसी वक्त सुनाएंगे जब किसी गुरु से सीख कर आएंगे।
बहुत बहुत खूब। बहुत खूब। क्या बात
तो, तो बहरहाल लोग ख्वाब तो ज़रूर देखते हैं, लेकिन उस पर अमल नहीं करते हैं।
है। जी जी। अमल नहीं करते। सर आप आप किन को अपना गुरु मानते हैं?
देखिए, मेरे गुरु यूसुफ अली साहब थे लखनऊ में, और नवाब बब्बन साहब थे वो लखनऊ में, जिनसे मैंने शुरू में बचपन से उनकी यानी खिदमत की, उनके हुक्के भरता था, चिलमें भरता था और उनकी खिदमत करता था।
क्या बात है।
उन लोगों ने मुझे तालीम दी और फिर भी मैं राह में हूँ अभी तक, उतना काफ़ी नहीं था।
जी।
ये, ये मौसीकी जिसका नाम है, ये इस इतना गहरा सागर है, इतना गहरा समंदर है कि आज भी हम दरिया किनारे खड़े खड़े प्यास प्यास चिल्ला रहे हैं।
ओ हो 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 हो।
मैंने अर्ज़ किया था, प्यास मेरी जो बुझ गई होती, ज़िंदगी फिर न ज़िंदगी होती।
हाँ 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 हाँ। क्या बात है सर। इसी से मैं आगे पूछना चाहूँगा कि मैंने सुना है कि सात सुरों तक मौसीकी को महदूद रखा जाता है, लेकिन आपने एक अपनी नज़मों की या अपने अशार की किताब निकाली है, आठवां सुर। ये आठवां सुर क्या चीज़ है सर?
ये आठवां सुर साहब, देखिए, मेरा ये शौक़ रहा शुरू से लखनऊ से, चूँकि मेरे ख़ानदान में भी कुछ शायर थे और लखनऊ में ये नशिस्तें होती रहती थी घरों में शेर व सुखन की, तो ये ज़ौक़ मुझे बचपन से था। और मैंने जैसे अच्छे अच्छे लोगों की सोहबत मुझे मिली, जैसे मजरूह सुल्तानपुरी साहब, शकील बदायूनी साहब, खुमार बाराबंकवी साहब, ये सब मेरे साथ रहे बरसा बरस यहाँ बम्बई में।
जी जी।
इन लोगों को मैं ही लाया था इस लाइन में। बाहर का इन लोगों के तुफैल से, इनकी सोहबत से मुझे वो जो शौक़ था मेरा उस पर वो और जिला उस पर चढ़ी, और कहना चाहिए कि शौक़ हमारा बढ़ा। कुछ मिसरे कहने लगे, तो आठवां सुर मैंने उस मजमू कलाम का टाइटल रखा है, नाम रखा है, जो लंदन में पब्लिश हुई है वो किताब।
जी जी।
आठवां सुर हिंदी लिपि में अलग है, उर्दू में अलग है, ग्यारह पाउंड उसकी कीमत है। और आठवें सुर के नाम से आठ गज़लें एक लंदन की कंपनी ने मुझसे बनवाई भी, सीडी और कैसेट, और वो रिलीज़ भी किया।
अच्छा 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 अच्छा।
मैं लॉस एंजलिस गया, न्यूयॉर्क गया, वहाँ सब जगह उसको रिलीज़ किया। लंदन में हमारे इंडियन एम्बेसडर ने नेहरू सेंटर से रिलीज़ किया, उसमें भी मैं शरीक था।
जी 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 जी।
तो वो यहाँ सोनी music ने उसको रिलीज़ किया, आठवें सुर, वो जो सीडी है मेरी, उसमें मेरा ही कलाम है, मेरा ही music है। तो बहरहाल वो किस हद तक लोगों को पसंद आया ये मैं नहीं कह सकता। बहरहाल ये आपने जो सवाल किया शायद उससे मैं मुतमईन कर सका या नहीं।
जी जी जी। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सर एक और चीज़ है खामोशी। मुझको लगता मैं तो एक छोटा सा कलाकार हूँ लेकिन हमारी कला में हमारी एक्टिंग में जो एक खामोशी को दर्जा दिया जाना चाहिए वो हम लोग आजकल नहीं देते। हम लोग हमेशा कुछ बोलना चाहते हैं। ये कुछ लोग समझते हैं कि बोलना बोलना बहुत ज़रूरी है। खामोशी लफ्ज़ से खामोशी ख्याल से लोग दूर भाग जाते हैं आजकल। तो खामोशी जो है ख्याल में या मौसीकी में या या कला में ये कहाँ तक अहमियत रखती है?
देखिए, खामोशी मेरे ख्याल से बहुत इफ़ेक्टिव चीज़ है। अक्सर फिल्मों में जो बैकग्राउंड music हमने दिया तो बाज़ मौका ऐसा आता है, बाज़ सीक्वेंस ऐसे होते हैं कि हम कहते हैं यहाँ जो खामोशी है वही इफ़ेक्टिव है।
जी क्या बात है।
तो खामोशी खुद बोल रही है, तो यहाँ music न दीजिए, यहाँ कोई साउंड इफेक्ट की ज़रूरत नहीं है, खामोशी तो और वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव लगती है बजाय इसके कि हर जगह शोर होता रहे।
क्या बात है। क्या बात
इसी तरह से मौसीकी में भी अगर हम राग दरबारी छेड़े हुए हैं या राग बेहाग और उसी में डूबे हुए हैं, और जब ख़त्म करते हैं उसको तो जब बैठ जाते हैं खामोश होके, तो वो वादी और संवादी, वो सुर आरोह अमरोह जो था वो खुद बोल रहा है कि तुमने ये गंधार अगर यूं लगाई होती तो ज़्यादा असर अंदाज होती, ये मध्यम अगर यूं लगाई होती तो।
हम्म। क्या बात हम्म हम्म हम्म।
अब वो खामोशी हमको हमसे बात कर रही।
क्या बात है।
तो और देखिए, वाइब्रेशन कभी ज़ाया नहीं होते हैं। ये तो साइंटिफिकली प्रूफ हो चुका है कि हमेशा हर चीज़ का दारोमदार एक सर्टन वाइब्रेशन से ताल्लुक़ रखता है।
जी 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 जी।
और ये हमने देखा, एक आर्टिकल मैंने पढ़ा ग्रेट क्रूजो का यूरोप में, कि वो एक वायलिन कैंचेटो की प्रैक्टिस कर रहा था अपने हॉल में और एक मेटेलिक साउंड आ जाता था, तो वो कहता था की साउंड कहाँ से आता है?
हम्म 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 हम्म
तो उसने गौर किया तो शैंडलियर का एक शीशा हिलता था एक सर्टन नोट पर।
अच्छा।
तो उसने कहा अगर ये हिलता है तो फिर टूट भी सकता है। तो उसने वो जो नोट था डी शार्प, तो वो उस नोट को उसने छेड़ा तो हिला, दूसरे नोट सुर को छेड़ता नहीं हिलता है।
हम्म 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 हम्म।
तो उसने सोचा इसका ताल्लुक इस वाइब्रेशन से है।
हम्म उस पर क्या बात है।
तो उसने रिकॉर्ड किया, रिकॉर्ड करके उसका लूप बनाया, एम्पलीफायर से उसको प्ले किया और वाई, वाई, उसका वॉल्यूम बढ़ाता गया यहाँ तक कि शैंडलियर टूट के गिर गया।
ओ हो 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 हो।
तो हर हर एक चीज़ का, जानदार और बेजान चीज़ का ताल्लुक एक वाइब्रेशन से है। तो वो वाइब्रेशन आपको सुनाई तो नहीं देता है, वो खामोशी से ताल्लुक है उसका।
क्या बात है।
देखिए वो वाइब्रेशन खामोश होता है लेकिन वो काम करता है अपना।
हाँ क्या बात है।
इसी सूरत से मौसीकी में कि आप कोई गाना सुनते हैं या कोई राग सुनते हैं, लेकिन आपके दिमाग में वो सुनने के बाद भी आप जा रहे हैं घर तो गूंज रहा है, मालूम हो रहा है कि वो ठाट और वो सुर लग रहे हैं, सुनाई दे रहे हैं आपको।
हम्म हम्म। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो खामोशी बहुत इफ़ेक्टिव चीज़ है और मेरे ख्याल से मैं तो बहुत पसंद करता हूँ। अक्सर मैं खामोश बैठा रहता हूँ, सोचता हूँ और कोई ना कोई चीज़ बन जाती है।
हम्म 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 हम्म।
वो खामोशी हमको आइडिया देती, खामोशी बोलती।
तो शायद आज के ज़माने में इसलिए वाइब्रेशंस कम हो रही हैं या कम मिल रही हैं क्योंकि हम लोग खामोश नहीं रहना चाहते, हम खामोशी की कदर नहीं करते हैं। मैं, मैं कभी कभार इस चीज़ को लेकर बहुत परेशान हो जाता हूँ। बट
नहीं, आप सही फरमा रहे हैं कि हम आज हर चीज़ को अल्फाजों का जामा पहनाते हैं
जी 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 जी।
और खामोशी की वाकई कदर नहीं करते हैं, लेकिन ये बहुत अहम चीज़ है।
जी जी जी।
मैं तो समझता हूँ बहुत अहम चीज़ है खामोशी।
जी जी।
तो
सर मैं एक और आपसे बात पूछना चाहता था, मैं एक छोटा सा कलाकार हूँ, लेकिन मैं आपसे ये पूछना चाह रहा था कि आप जब किसी फिल्म के लिए मौसीकी देते हैं, जब आपको मालूम है कि ये जो गाना है ये पर्टिकुलर कलाकार या एक्ट्रेस के ऊपर फिल्माया जाएगा ये गाना, तो उस वक्त उस एक्टर का या उस एक्ट्रेस का कुछ ख्याल या कोई तसव्वुर आपके जहन में, आपके दिल में आ जाता है कि ऐसा कुछ है?
जी मैं अर्ज़ करता हूँ, <clears throat> पहले तो ये कि ये किस पीरियड की कहानी है,
जी।
लुकेल इसका क्या है, जिस कैरेक्टर का ये गाना है उसका मिजाज क्या है, इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए फिर हम उसको लिखवाएंगे किसी पोइट से, शायर से, और फिर रख के सामने उस पोइट्री को हम सोचेंगे कि किस राग में लेके जाएं।
जी। क्या बात।
ये वक्त है दोपहर का, तो सारंग अगर लेके जाएं या फलां राग तो ज़्यादा इफ़ेक्टिव होगा। तो मैंने उस पर कहा था कि बोलूं अगर तो अपनी सदा भी न सुन सकूं, खामोश अगर रहूं तो मुझे सब सुनाई दे।
ओ हो हो हो,
तो खामोशी में वो सब सुनाई देने लगता है कि चलो मुझे इस, वो सुर खुद, मिसरे खुद कह रहे हैं कि मुझे इन सुरों में लेके चलो।
क्या बात है।
तो ये मेरा अपना उसूल है, मुमकिन है लोग इत्तेफाक करें इससे, ये ना करें।
ज़रूर करेंगे सर, ज़रूर करते हैं।
और अब ये है कि आपने एक आठवें सुर की बात छेड़ी थी, उसके लिए मैं अपनी गज़ल के चंद शेर आपके सामने और जो हज़रात इस प्रोग्राम को सुन रहे हैं उनकी खिदमत में पेश करता हूँ।
इरशाद सर, इरशाद, इरशाद।
इश्क जब आबला पाई देगा, इश्क जब आबला पाई देगा, खार भी फूल दिखाई देगा।
हम्म
सूखे पत्ते का धड़कता हुआ दिल तू सुनेगा तो सुनाई देगा।
हम्म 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 हम्म।
देख खुद को कभी आईने में, देख खुद को कभी आईने में, मेरा चेहरा भी दिखाई देगा। तोड़कर देख कभी शीशा दिल, तू ही तू उसमें दिखाई देगा। तो ये चंद मिसरे मैंने पेश किए।
क्या बात है, बहुत खूब सर, बहुत खूब, बहुत सुंदर,
मैं, मेरी गज़ल के शेर थे, मुमकिन है किसी लायक हों, चूँकि आपने आठवें सुर का जिक्र किया इसलिए मैंने ये आपके सामने चंद मिसरे पेश किए।
बहुत खूब। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत अच्छा रहा सर।
और, और भी कुछ अगर आप जानना चाहें।
सर आपने जिक्र किया आईने का, इसमें आपके, आपकी इस नज़म में आईना जो चीज़ है, अगेन क्योंकि हम जब आईना देखते हैं, कुछ लोग आईने को देखकर कहते हैं कि वाह मैं कितना खूबसूरत हूँ, कुछ लोग आईने को देखते हैं और कहते हैं ओहो हो मुझको और खूबसूरत होना चाहिए। तो आईना, सॉरी, हाँ कुछ, हाँ Naushad Saheb, एक फिल्म के इश्तेहार में ये आपके बारे में लिखा गया था कि 40 करोड़ में एक हैं आप, और अब हमारी आबादी जो है कुछ मेरे ख्याल से क्या 100 करोड़ तक पहुंच गई है, लेकिन दूसरे नौशाद क्यों नहीं पैदा हुए?
देखिए, अब ये तो अल्लाह जाने कि आपके कहने के मुताबिक के दूसरे नौशाद क्यों नहीं पैदा हुआ। मैं समझता हूँ कि ज़रूर पैदा हुए होंगे, इसलिए कि मुझसे बेहतर कल भी थे मौसीकार, आज भी हैं। और यकीनन जो मेरे साथी थे श्री रामचंद्र, शंकर जयकिशन और रोशन लाल जी, गुलाम हैदर साहब, पंडित अमरनाथ जी,
जी। वाह।
हुसन लाल, भगत राम, खुर्शीद अनवर, ये सब मुझसे बेहतर थे। तो मैं मैं समझता हूँ कि कई नौशाद खुदा ने पैदा किए।
जी वाह।
<clears throat> मेरी तो हैसियत, मेरी हैसियत उनके सामने कुछ नहीं थी, कल भी नहीं थी, आज भी नहीं है।
ये बहुत बड़ी बात कही आपने।
और मैं यकीनन आज भी तालिब इल्म हूँ, सीख रहा हूँ।
क्या बात है।
और मैंने हमेशा ये कहा कि सबको मिल जाएगी मंजिल, ये ज़रूरी तो नहीं, ज़िंदगी राह सफ़र है, यूं ही चलते रहना, तुम चिरागों की तरह राह में जलते रहना, हर अंधेरे को उजालों में बदलते रहना।
वाह। वाह, क्या सही आपने जवाब दिया सर। वाह। तो Naushad Saheb, यहाँ आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और क्योंकि मैं आपके साथ तकल्लुफ़ के साथ पेश नहीं आना चाहता हूँ, बस इतना मैं कहूँगा बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत अच्छा रहा ये आपके साथ जो वक्त हमने गुजारा, और मैं समझता हूँ कि नाजरीन को भी उतना ही मज़ा आया होगा जितना मुझे आया।
बहरहाल मैं भी शुक्रगुजार हूँ आपका, अपनी इज़्ज़त बख्शी और तमाम सुनने वालों की खिदमत में, इस प्रोग्राम के देखने वालों की खिदमत में ये खादिम उनको आदाब व सलाम पेश करता है और ये पैगाम देता है कि आप लोग अपने संगीत, अपनी मौसीकी को ज़िंदा रखिए, अपनी पहचान को मिटाइए नहीं। आज जो कुछ हो रहा है ये आपका नहीं है, इस धरती का नहीं है। अपनी तहज़ीब, अपना कल्चर, उसको ज़िंदा रखिए।
क्या बात है
तो मैं आपसे ये दरख्वास्त कर रहा हूँ और उसके साथ आपसे इजाज़त चाहता हूँ।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर।
आदाब।
आइए सर।
तो आपने देखी tom alter साहब की Naushad Saheb के साथ एक दिलचस्प बातचीत। आगे आने वाले एपिसोड्स में भी मैं आपके लिए और भी कई दिलचस्प लोगों के साथ जो उनकी बातचीत हुई है वो लेकर आऊँगा। तब तक आप देखते रहिए adabi cocktail।
Adabi Cocktail, Adabi Cocktail.